Welcome to Eklavya Snatak and I am Sachin. और आज की इस video में हम सभी BA programme से जो आपका Subject है hindi B MIL, इसकी यूनिट फर्स्ट में से घ आपका टॉपिक है हिंदी साहित्य का इतिहास, संक्षिप्त परिचय, आधुनिक काल। ये सेमेस्टर फर्स्ट और सेमेस्टर सेकंड दोनों स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल वीडियो है, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको बता दूं कि अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप इंस्टाग्राम पे आके मुझसे पूछ सकते हैं, मेरा यूज़र नेम आपके सामने है। और अगर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो एकलव्य स्नातक वन सर्च मार के आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सभी अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो अब हम शुरू करते हैं अपने हिंदी साहित्य के इतिहास को, जिसमें हम आज हम आधुनिक काल पढ़ेंगे और आपको उतना ही पढ़ना है कि जितना आपका ये Subject की वेटेज होती है, यानी कि hindi b में आपको संक्षिप्त परिचय लेना है, ना कि डीप परिचय लेना है। ठीक है, तो आप इसमें कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो कि आपको कम बताया जा रहा है, क्योंकि hindi b में भी ये टॉपिक है, आपको इसको हिंदी डिसिप्लिन में भी देखने को मिलेगा और हिंदी ऑनर्स में भी पढ़ाया जाता है। तो आपको ऑनर्स या डिसिप्लिन लेवल का नहीं पढ़ना, ना आपको हिंदी ए लेवल का पढ़ना है, आपको ये टॉपिक hindi b लेवल का पढ़ना है और जितना बताऊंगा उतना सफिशिएंट है। तो आपको पता है कि तीन भागों में हमने ये काल को डिवाइड किया था, ठीक है, थाउजेंड से फिफ्टीन हंड्रेड। आप इसको आठवीं शताब्दी से भी मान सकते हैं, बहुत लोग मानते हैं, कोई नौवीं से भी मानता है इसे, ठीक है। मध्यकाल आपको पीछे पढ़ा दिया है, आज हम आधुनिक काल पढ़ने वाले हैं। तो आधुनिक काल जो है वो अठारह सौ से लेकर अब तक माना जाता है, जो आज तक हमारा चल रहा है ये आधुनिक काल ही है। तो इसमें क्या-क्या चीजें हैं, देखो अंग्रेजों के आने से पहले साहित्य की भाषा ब्रज और अवधी चल रही थी। आपको पता है अच्छे से कि मैंने पीछे आपको मध्यकाल में भी समझाया था कि ब्रज भाषा जो है वो ज्यादा अपना महत्व बना चुकी थी और इसमें शासन की भाषा फारसी चल रही थी। आपको पता है कि मुगल टाइम पे फारसी शासन की भाषा चल रही थी, पर लेकिन उर्दू भी अब बोलचाल में आ चुकी थी, उर्दू भाषा भी, परंतु मतभेद नहीं था। ये आधुनिक युग का आरंभ काल था जब भारतीयों का यूरोपीय संस्कृति से संपर्क हुआ। देखो भारत में पहले तो यूरोपीय लोग इतने थे नहीं, अब जैसे जैसे ये अंग्रेज आ रहे थे ईस्ट इंडिया कंपनी वगैरह वाले, तो अब क्या था कि जो यूरोपीय संस्कृति थी वो भारत तक भी आने लगी थी। फिर है भारत में अपनी जड़ें जमाने के काम में अंग्रेजी शासन ने भारतीय जीवन को विभिन्न स्तरों पर प्रभावित और आंदोलित किया। भारतीयों के रहन सहन के तरीके को बदलने की कोशिश करी अंग्रेजों ने, और नई परिस्थितियों के धक्के से पुरानी व्यवस्था का ढांचा टूटने लगा और एक नए युग की चेतना का आरंभ हुआ। और जो पहले का साहित्य था, अब जो इसकी प्रवृत्ति थी वो बदलने लगी, क्योंकि अभी आधुनिक काल का टाइम था। तो नए युग में साहित्य सृजन की सर्वोच्च सर्वोच्च संभावनाएं खड़ी बोली गद्य में निहित थी, इसलिए इसे गद्य युग भी कहा गया। तो अब यहाँ से हमारा गद्य स्टार्ट होता है। गद्य यानी कि जिसमें हम निबंध वगैरह, आप उपन्यास वगैरह देखते हो, गद्य में लिखा जाता है, कहानियां लिखी जाती हैं। यानी कि जो पद्य होता है वो तो कविताओं के और उसके रूप में होता है, आपने देखा होगा। अब लेकिन जो है गद्य लिखना स्टार्ट हो चुका था, और इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो हम देखते हैं।
तो 19वीं शताब्दी में गद्य का विकास खड़ी बोली में हुआ था और इसके सबसे ज्यादा जो फेमस जो माने जाते हैं जो जनक इसके, वो भारतेंदु हरिश्चंद्र थे, ठीक है, जिनको गद्य का जनक भी कहा जाता है। फिर अंग्रेजों के आने के बाद परिवर्तन हुआ, ब्रज और अवधी का प्रयोग कम होने लगा और खड़ी बोली ज्यादा आ गई है, ठीक है। खड़ी बोली ऐसी बोली थी जो कि आप आसानी से समझ सकते हो, ब्रज भाषा हो सकता है समझ में ना आए, अवधी समझ में ना आए, लेकिन खड़ी बोली आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। और कबीर जी जो थे वो ज्यादातर उन्होंने खड़ी बोली में भी लिखा हुआ है, ठीक है। वर्तमान हिंदी खड़ी बोली का ही मानक रूप है, यानी कि जो आज हम हिंदी बोलते हैं वो भी कहीं ना कहीं आप देखोगे तो खड़ी बोली से मिलती जुलती है या उसी का मानक रूप है। फिर उसके बाद है आदिकाल या वीरगाथा काल, ठीक है। देखो आदिकाल वगैरह तो हम पीछे पढ़ के आ चुके हैं, आगे चलते हैं अब हम, ठीक है। तो इसमें आप आज आपको आधुनिक काल ज्यादा अच्छे, तो जैसा कि हमने पढ़ा था कि आदिकाल के अंदर युद्ध वगैरह ज्यादा होते थे, राजा महाराजा का ज्यादा वो रहता था। भक्ति काल के अंदर आपको धर्म के अंदर ज्यादातर सुधार देखने को मिल रहे थे। लेकिन अब अगर आप देखोगे आधुनिक काल में क्या है कि यहाँ पे थोड़ा सा चेंज आ गया, ठीक है। अब ये क्या है कि मतलब जो पहले धर्म और उससे ज्यादा रिलेटेड था सब कुछ साहित्य के अंदर, और अब आगे क्या है ये देखते हैं। देखो, धार्मिक कर्मकांड, सामाजिक रूढ़ी, शासन व्यवस्था और अंग्रेजी साम्राज्यवाद के विरोध से आधुनिक साहित्य का प्रारंभ माना जाता है। अब जो साहित्य लिखा जा रहा था वो अंग्रेजों के समा जो जो साम्राज्यवाद है उसके विरोध लिखा जा रहा, उसके विरुद्ध में लिखा जा रहा था, और शासन व्यवस्था जो थी उसके विरोध में अब साहित्य लिखा जा रहा था, ठीक है। और इस दृष्टि से भारतेंदु युग, ठीक है, जो भारतेंदु हरिश्चंद्र थे उनके नाम पे ही एक पूरा का पूरा युग रख दिया गया है जिसका नाम है भारतेंदु युग, सन 1850 से 19 तक, ठीक है, 1900 तक। सो ये पूरा एक इनके नाम पे युग था जिसमें बहुत से साहित्य की रचना हुई और यहाँ पे पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन होने लगा, बहुत से निबंध वगैरह लिखे जाने लगे, बहुत सी कविताएं, नई कविताएं आने लगी, ठीक है। आधुनिक जो साहित्य था वो यहाँ से अब स्टार्ट हो चुका था। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि चूंकि कविता के माध्यम से एक सीमित दायरे में ही सीमित वर्ग तक अपनी बात पहुंचाई जा सकती है। देखो कविता हर कोई नहीं समझ सकता, लेकिन गद्य अगर आप खुद देखोगे ना, आपको एक पूरा गद्यांश दिया जाए और एक तरफ आपको पद्यांश दिया जाए तो आपको ज्यादा अच्छे से गद्य समझ में आएगा। हर कोई कविता की भाषा नहीं समझ सकता। तो ऐसे में अब गद्य का सहारा लिया जितने भी लेखक थे, जैसे कि भारतेंदु, बाबू हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्री, बद्री नारायण चौधरी, प्रेमधन, ठीक है, और बाल कृष्ण भट्ट, ये अब लोग जो थे ये गद्य का सहारा लेके लोगों को चेतना, मतलब लोगों को ज्यादा से ज्यादा जागरूक कर रहे थे। फिर उसके बाद है राजनीतिक परिस्थिति कैसी थी, तो ये तो आप सभी जानते ही हैं कि जब हमारा आधुनिक हिंदी साहित्य का युग स्टार्ट होता है उस टाइम पे अंग्रेज यहाँ पे आ चुके थे, राजनीतिक स्थिति पूरी बदल चुकी थी। और सत्रह सौ सत्तावन बैटल ऑफ प्लासी के बाद से ही भारतीयों के, मतलब यहाँ पे अगर आप देखोगे कि भारत में जो है अंग्रेजों ने अपनी नींव जमा ली थी। ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उनका युद्ध होता है नवाब सिराजुद्दौला से, जो बंगाल के नवाब थे, प्लासी का युद्ध हुआ था और उन्होंने हराया और बंगाल के ऊपर उन्होंने पूरा का पूरा अधिकार कर लिया। और उसके अलावा अठारह की क्रांति हुई थी, आधुनिक टाइम पे ही हम ये सब पढ़ते हैं, जहाँ जितने भी राजा महाराजा थे, रानियां थी, वो एक होकर अंग्रेजों, मतलब एक होकर नहीं, अपने अपने लेवल पे लड़ रहे थे वो अंग्रेजों से। और फिर उसके बाद है भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हुआ अठारह सौ सत्तावन के बाद, क्योंकि इतना ज्यादा विरोध हो चुका था, क्रांति इतनी खतरनाक थी कि अब ईस्ट इंडिया कंपनी को हटा के सीधा ब्रिटिश क्राउन का शासन आ गया, सीधा भारत उपनिवेश बन गया इंग्लैंड का। ठीक है, पहले तो ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पे शासन कर रही थी, अब ईस्ट इंडिया कंपनी का काम खत्म और सीधा ब्रिटेन से शासन शुरू। और अंग्रेजों ने क्या किया भाई, बहुत सी चीजों का विकास भी किया, रेलवे, डाक, तार, यातायात, संचार, कम्युनिकेशन, प्रेस, बहुत जगह अंग्रेजों ने अच्छे काम भी किए। अब धार्मिक परिस्थिति कैसी थी उस टाइम पे ये देख लीजिए। धार्मिक परिस्थितियां भी मानव चेतना का प्रभावित किए बिना नहीं रह सकती थी। ब्रिटिश राज्य की स्थापना के कारण भारत की अर्थनीति, शिक्षा पद्धति, यातायात के साधन आदि में बुनियादी परिवर्तन हुए। देखो, जब अंग्रेज आए तो भारत की शिक्षा को उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा वेस्टर्नाइजेशन करने की कोशिश करी, जो पश्चिमी शिक्षा थी वो लाने की कोशिश करी, यातायात के साधन में बदलाव हुए, ट्रांसपोर्ट के जो साधन होते हैं, रेलवे का विकास किया अंग्रेजों ने। तो एक तरीके से ये नवीनीकरण हो रहा था हमारे समाज का, ठीक है। सो ये सब हो जाएगा। और इसी टाइम पे क्या है कि कुछ समाजों की स्थापना हुई, ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, रामकृष्ण मिशन, आर्य समाज, ठीक है, थियोसोफ थियोसोफिकल सोसाइटी, ये सब अलग अलग समाज थे। ब्रह्म समाज राजा राम मोहन रॉय, आदि ब्रह्म समाज राजा राम मोहन रॉय, सो इस तरीके से चल रहा था, दयानंद सरस्वती वगैरह। तो राजा राम मोहन रॉय ब्रह्म समाज के संस्थापक थे और राजा राम मोहन रॉय ने जितनी कुरीतियां थी उन पर प्रहार किया, जो विधवा जो होती थी उनके दोबारा विवाह को इन्होंने समर्थन दिया, जो सती प्रथा वगैरह थी उसके खिलाफ आवाज उठाई, स्त्री और पुरुष के एक अधिकार होने चाहिए इसके लिए इन्होंने आवाज उठाई। और क्या है, सामाजिक स्थिति वहां की कैसी थी भारत की उस टाइम पे। तो अंग्रेजी राज्य की स्थापना के साथ साथ इस देश के सामाजिक संगठनों में विघटन होने लगा, छोटे छोटे गांवों की जड़ता टूटने लगी, वे दूसरे गांव और शहरों के संपर्क में आने को बाध्य हुए, घेरे में बंदी अर्थव्यवस्था राष्ट्रोन्मुख हो चली गई और जाति प्रथा आर्थिक वर्गों में बदलने लगी, किंतु जातीय उच्चता की भावना विलीन नहीं हो सकी। अब इसका कहने का मतलब यह है कि जाति पाति तो थी अभी भी, ठीक है, तो ये तो अभी भी था ऐसा भाई चल रहा था कि जो ऊंच नीच है, जात पात है, वो चल रही थी। और इसी तरीके से आर्थिक दृष्टि से बहुत लोग बहुत अमीर हो गए थे तो कोई कोई बहुत ज्यादा गरीब हो गया था। तो इसी के साथ ही एक सामान्य परिचय था आपका आधुनिक काल का। इसके अलावा अगर आप इसको डीप जाके पढ़ते हैं तो आप इसको अलग अलग इसको आप युगों में बांट सकते हो, ठीक है, कि जिसमें आपने पढ़ा होगा भारतेंदु युग हो गया, द्विवेदी युग हो गया, ठीक है। तो इसको अलग अलग आपको डीप जाके पढ़ना है तो आप वो भी पढ़ सकते हो। बाकी मेरे हिसाब से अगर आप ये स्थितियां याद रखते हो तो ज़्यादा सही रहेगा आपके लिए, आप हिंदी बी के स्टूडेंट्स हैं। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं खत्म होती है। आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दें और लाइक करना भी ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।